दोस्तों आज हम लोग JavaScript का एक नया कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। इस JavaScript के कोर्स में हम लोग सीखेंगे वेब डेवलपमेंट के बारे में कि कैसे JavaScript आपके वेब डेवलपमेंट करियर को एक नई ऊंचाइयों तक ले जा सकता है। अगर आप लोग एक वेब डेवलपर हो तो आप अपनी स्किल्स को इन्हेंस करने के लिए इस कोर्स को पढ़ सकते हो। अगर आप लोग फ्रीलांसर हो तो और भी ज़्यादा पैसे कमाने के लिए इस कोर्स को पढ़ सकते हो। अगर आप लोग स्टूडेंट हो जो कि नई नई Technology सीखने में इंटरेस्टेड है तो ये कोर्स आपको JavaScript से इंट्रोड्यूस भी कराएगा और उसके बहुत ही एस्पेक्ट्स आपको सिखा के ज़रूर जाएगा। दोस्तों आप समझ लेते हैं JavaScript चीज़ क्या है। जैसे कि HTML का हम लोग यूज़ करते हैं अपने वेब पेज को बिल्ड करने के लिए या कंस्ट्रक्ट करने के लिए, CSS का हम लोग यूज़ करते हैं उस कंस्ट्रक्ट किए गए वेब पेज को डिज़ाइन देने के लिए या एक नया आर्ट या नई लाइफ देने के लिए। इसी तरीके से JavaScript को यूज़ किया जाता है ताकि आप लोग अपने वेब पेज को प्रोग्राम कर सको, उसके बिहेवियर को प्रोग्राम कर सको कि वो वेब पेज खुले तो कैसा लगे, कोई उसमें कुछ एक्शन ले तो कैसा लगे, मैं किसी चीज़ पर क्लिक करूँ या किसी चीज़ को टच करूँ या होवर करूँ तो मेरे को क्या कुछ देखने को मिले और क्या एक एक्शन हो मेरे एक्शन के ऊपर। तो दोस्तों JavaScript इस चीज़ में हमारी मदद करता है। तो एनवायरनमेंट सेटअप करना आपको इस चीज़ को सीखने के लिए बहुत ही आसान है। आपको विजुअल स्टूडियो कोड इंस्टॉल करना है, जो कि अगर आप लोग विंडोज़ यूज़र हो तो बहुत ही ईजिली विंडोज़ स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो गूगल पर आप आराम से सर्च कर सकते हो कि किस तरीके से वी एस कोड आप डाउनलोड कर सकते हो और बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा ये कहीं पर भी। और ऐसे में आपको वी एस कोड डाउनलोड करना है और एक इंस्टॉल करना है एक्सटेंशन लाइव सर्वर का। और जैसे ही आप लोग इस लाइव सर्वर के एक्सटेंशन को इंस्टॉल कर लेते हो ना, तो टेस्टिंग करना काफ़ी ईजी हो जाता है। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं कि किस तरीके से अगर मैं यहाँ पे करण लिखता हूँ और जस्ट सेव कर देता हूँ तो यहाँ मेरे चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाते हैं वेब पेज में। तो इस तरीके से हमारी टेस्टिंग और सीखने का जो स्पीड है वो भी तेज़ हो जाएगी इस कोर्स के दौरान। आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से सिंपली हम लोग JavaScript को यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए ये आपका एक सैम्पल HTML code है जो कि बहुत ही सिंपल है। इसमें हमने एक HTML tag लिया है, एक बॉडी एलिमेंट लिया है जिसके अंदर हमने एक हेडिंग डाली है JavaScript कोर्स की, जो कि आप लोग देख सकते हो और आपको यहाँ पर वेब प्रीव्यू में भी दिख रही है। इसके अंदर हमने एक पी टैग लिया है जिसमें हमने लिखा है हेलो वर्ल्ड, और ऐसे में बॉडी टैग को ख़त्म किया है और HTML tag को भी ख़त्म किया है। JavaScript सिंपली लिखने के लिए हमें यूज़ करने पड़ते हैं स्क्रिप्ट टैग्स, और स्क्रिप्ट टैग को आप लोग इस तरीके से यूज़ कर सकते हो और इसके अंदर आप जो भी लिखोगे वो आप JavaScript को लिखोगे। तो यहाँ पे मैं सिंपल सबसे पहली हेलो वर्ल्ड लिख देता हूँ JavaScript से। तो मैं लिखूँगा डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पर मैं लिख दूँगा I am Karan, और ऐसे मैं कर दूंगा इसको सेव। तो आप लोग देखोगे कि डॉक्यूमेंट पे एक और चीज़ आ गई है, I am Karan. और ऐसे में मैं एक और चीज़ अगर लिखना चाहूँ, इसी को मैं कर लेता हूँ कॉपी और इसी को कर लेता हूँ पेस्ट और लिख दूंगा प्लीज़ सब्सक्राइब और इसको भी कर दूंगा सेव। तो यहीं पे आ गया। तो सिंपली आप लोग इस तरीके से जावास्क्रिप्ट को स्टार्ट कर सकते हो। उम्मीद है इस वीडियो से आप लोग समझ गए हो कि कहाँ जावास्क्रिप्ट आपके यूज़ आएगी, किस तरीके से आप लोग इसको स्टार्ट कर सकते हो और कैसे ये कोर्स आपकी मदद करेगा। अगली वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि किस तरीके से जावास्क्रिप्ट का यूज़ करके हम डॉम के एलिमेंट्स को मैनिपुलेट कर सकते हैं।